नमस्कार। एडिट प्लेटर में आपका स्वागत करते हुए आज फिर Bihar की कुछ खबरों पर चर्चा के लिए उपस्थित हूँ मैं Manikant Thankur. यहाँ के अखबारों में आज भी नौकरी से जुड़ी परीक्षाओं में चल रहे भारी घपले घोटाले से जुड़ी खबरें ही लीड ले रही हैं। इनमें आज एक नया आयाम ये जुड़ा है कि राज्य की सत्ताधारी दो प्रमुख पार्टियाँ, राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी और जनता दल यूनाइटेड जेडीयू, दोनों के प्रवक्ता बीएसएससी परीक्षा पर्चा लीक कांड में एक दूसरे के खिलाफ खुलकर बयानबाजी करने लगे हैं। दैनिक भास्कर के अनुसार आरजेडी के मुखर विधायक भाई वीरेंद्र ने कहा है कि इस मामले की जाँच कर रही एसआईटी यानी विशेष जाँच टीम पर भरोसा नहीं किया जा सकता, इसलिए सीबीआई से जाँच कराने की विपक्षी मांग पर राज्य सरकार को सकारात्मक रुख दिखाना चाहिए। इस मांग पर उखड़े जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने कह दिया कि भाई वीरेंद्र की पार्टी आरजेडी को एसआईटी पर भरोसा नहीं है तो मामले को कोर्ट में ले जाएँ और छद्म भाषा में बात न करें। जवाबी हमले में आरजेडी के भाई वीरेंद्र ने इन दिनों सक्रिय शिक्षा माफिया की तरफ इशारा करते हुए बयान दे दिया कि सबको पता है नौकरी दिलाने के लिए अवैध सेटिंग की लिस्ट कहां बनती है। ऐसे बयान का मतलब समझने वाले समझ रहे होंगे कि इस घपलेबाजी में एक क्षेत्र विशेष और एक जाति विशेष की भूमिका के आरोप पहले से ही लग रहे हैं। दरअसल अखबारों में जब ये छपने लगा कि चारा घोटाले के एक मामले में लालू यादव के जमानतदार बने रामाशीष राय को पुलिस ने पर्चा लीक कराने वाले गिरोह के एक संचालक के रूप में गिरफ्तार किया है, तब से आरजेडी को इसमें जेडीयू की नीयत ठीक नहीं दिख रही है। इसलिए दोनों तरफ से तीखे बयानों के तीर चल रहे हैं। जो भी हो, बीजेपी इस सुलगते विवाद को तूल देने में जुटी है। बीजेपी नेता सुशील कुमार मोदी ने पूछा है कि ये कैसा संयोग है कि जिस वेटनरी कॉलेज कैंपस से चारा घोटाले का अंकुर फूटा था, उसी कैंपस के एक स्कूल से बीएसएससी पर्चा लीक कांड का भी सूत्र जुड़ा है। उधर जेडीयू को गुस्सा इस बात से भी है कि सीबीआई जाँच की जो मांग बीजेपी कर रही है उसे आरजेडी के लोग समर्थन क्यों दे रहे हैं। उधर आज छपी एक दिलचस्प खबर यह भी है कि गिरफ्तार किए गए कर्मचारी चयन आयोग के सचिव परमेश्वर राम एक समय वन विभाग की लकड़ी चोरी कराने के अभियोग में पहले भी जेल जा चुके हैं। वो उस समय बेतिया के एक अंचल में अंचलाधिकारी थे। दैनिक हिंदुस्तान ने बड़ी खबर के रूप में ये पूरा किस्सा छापा है। और भी कई काले कारनामे कर चुके परमेश्वर राम को नीतीश सरकार ने आयोग सचिव जैसे पद की जिम्मेदारी कैसे दे दी। खैर, अब दूसरी खबर जो दो ऐसी घटनाओं से जुड़ी है जिनमें बलात्कार पीड़ित एक नाबालिग लड़की और फसल बंटवारे के विवाद में एक वृद्ध किसान के आग में झुलसकर मर जाने का दुखद ब्यौरा है।
दैनिक जागरण के अनुसार औरंगाबाद ज़िले के कासमा गाँव में शौच करने घर से निकली एक तेरह वर्षीय लड़की के साथ उसी गाँव के एक युवक ने बलात्कार किया। बलात्कारी पकड़ा भी गया, लेकिन इस घटना से आहत लड़की ने अपनी देह में आग लगाकर जान दे दी। उधर Bihar शरीफ के सुमका गाँव के सत्तर वर्षीय हरिहर चौहान को बटाईदारी विवाद वाले झगड़े में हमलावरों ने आग में झोंककर ज़िंदा जला दिया। ये दोनों मौतें बता रही हैं कि राज्य की बिगड़ी हुई कानून व्यवस्था पर नियंत्रण में पुलिस प्रशासन कितना अक्षम है। ऐसी घटनाओं में वृद्धि के सबूत हर रोज मीडिया के ज़रिए सामने आ रहे हैं, लेकिन लगता यही है कि अपराधों पर काबू पाने जैसी प्राथमिकता शासन की कार्य सूची में है ही नहीं। तो आज के लिए इतना ही। मुझे फ़िलहाल दीजिए अनुमति और एडिट प्लेटर का हम सफ़र बने रहिए। नमस्कार।